दो दिन पहले देश की वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने अपना अंतरिम बजट पेश किया और इस सरकार का आखिरी बजट भी था। अब दो दिन पहले की बात सुनकर जाइए मत, खबर गंभीर है और मोदी जी के खोखले वादों की धागे खोलती हुई दिखती है। ये जो करोड़ों रुपए जनता का उड़ा रहे हैं बड़े-बड़े बैनर्स लगाने में और उस पे लिख देते हैं सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, काहे का विश्वास, काहे का साथ? सरकार की नीयत देख के तो ये सब फर्जी और ढकोसला ही लगता है। वोट के लिए आप धर्म की राजनीति करते हैं, वो आपका एजेंडा हो सकता है, लेकिन सत्ता मिलने के बाद जिस कुर्सी पर आप विराजते हैं वो संविधान से चलता है, वो फर्जी बातें नहीं करता। अगर संविधान कहता है और लिखता है कि धर्मनिरपेक्ष, मतलब आपको हर हाल में धर्मनिरपेक्ष होना है। लेकिन मोदी सरकार का ये बजट मुस्लिमों के साथ धोखा करते नजर आता है। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में। मैं गेटी भाव्या।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
प्रधानमंत्री भले ही गोदी मीडिया को इंटरव्यू नहीं देते हों और दे भी दे तो गोदी मीडिया के आवाज में अब तो ताकत नहीं है कि वो मोदी जी से डायरेक्ट देश में चल रहे गर्म मुद्दों से संबंधित सवाल पूछ सके। लेकिन फ्यूचर विश्वगुरु होने के नाते प्रधानमंत्री जी ने एक विदेशी मीडिया को इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने देश में चल रहे मुस्लिमों को लेकर भेदभाव और उनके भविष्य के बारे में पूछ लिया। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री, जिन्होंने अपनी शानदार बातों से अंधभक्तों की फौज तैयार कर ली है, मन की बात करते करते कब जनता के मन से उनके असल मुद्दे गायब कर दिए, उन्हें ही पता नहीं चला, तो इस छोटे से सवाल में कैसे वो फंस जाते हैं। मुस्लिमों के सवाल पे मोदी जी को पारसी याद आ गए। जवाब में पारसियों की आर्थिक सफलता के बारे में और वो यह कैसे भारत के सबसे छोटे minority समुदाय होने के बावजूद खुद को यहाँ सबसे सेफ फील करते हैं और भारत को किसी स्वर्ग से कम नहीं समझते हैं। जिसके बाद मोदी ने देश के लगभग 20 करोड़ मुसल-, मुसलमानों के लिए बिना कुछ कहे कहते हैं, इससे पता चलता है कि भारतीय समाज में किसी भी रिलीजियस minority के प्रति भेदभाव की कोई भावना नहीं है। हम सभी वाकिफ हैं bjp की राजनीतिक मुद्दों से। भाजपा के लगभग सभी नेता का एक मूल फोकस ही होता है धर्म के नाम पर भोली भाली जनता का वोट लेना। लेकिन कभी-कभार भाजपा अपने ही फंसाए जाल में फंस जाती है, जहां पीएम साहब ने सवाल को उल्टा पुल्टा कर अपने जवाब में मुस्लिम का जिक्र किए बिना minority की बात छेड़ डाली, तो वहीं उनके ही इस उत्तर में उन्होंने कई प्रश्न खड़े कर दिए। nirmala sitharaman ने इंटरिम बजट पेश किया है, जिसमें काफी लोगों ने अपनी अपनी राय भी रखी, विपक्षियों ने भी काफी सवाल उठाए। और अगर आप इकोनॉमिक्स समझते हैं तो आप भी समझ पाइएगा कि बजट में कुछ खास बदलाव नहीं था, बस निर्मला जी मोदी जी के प्लान की गुणगान करती हुई दिखी।
खैर, ज्यादा अंदर नहीं जाते हैं, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जिस minority का जिक्र प्रधानमंत्री कर रहे थे, उस minority अफेयर्स के लिए इस साल बजट में थोड़ी बढ़ोतरी दिखी है दिखी है जहां इस साल के अंतरिम बजट में minority अफेयर्स के लिए तीन हजार एक सौ तिरासी पॉइंट चौबीस करोड़ दिए गए, जबकि पिछले साल तीन हजार संतानवे करोड़ था। दरअसल मिनिस्ट्री ऑफ minority अफेयर्स 2006 में ministry of social justice and empowerment से उपजाया गया था, ताकि मुस्लिम, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, सिख, पारसी और जैन की समस्याओं पर केंद्र ध्यान दे सके। लेकिन इस बजट में जहां आपको बढ़ोतरी दिख रही है, वहीं असल में मुस्लिम वर्ग के लिए बड़ा खेल हो गया है। मोदी जी अलग से स्पेशल आके बजट की खूब तारीफ करते हैं और अपना पीठ थपथपा दे देते हैं। जहां बजट में टैक्स पर आम जनता का कोई को कोई राहत नहीं मिली, वहीं उद्योगपतियों के लिए जरूर राहत दी गई थी। लेकिन अंदर जाने पे पता चलता है कि कैसे ना सिर्फ ये बजट उद्योगपतियों के लिए था, साथ-साथ माइनॉरिटीज को कुचलने के लिए भी था। दरअसल बजट में मदरसों के प्रति सरकार की स्पष्ट नापसंदगी साफ झलकती है। 2023-24 में मदरसों और minority के लिए शिक्षा योजना को पिछले वर्ष की तुलना में तिरानवे प्रतिशत घटाकर 10 करोड़ रुपए कर दिया गया था। इस बार यानी इस बजट में इसे और घटाकर महज 2 करोड़ रुपए कर दिया गया है। आप ये द वायर की रिपोर्ट देखिए, जिसमें वो सरकार की झूठी बातों का जिक्र करते हुए बता रहे हैं, केंद्र सरकार द्वारा minority के लिए घोषित धनराशि में अक्सर संशोधन होता है और अक्सर कटौती भी होती है। यह आमतौर पर मंत्रालय द्वारा अपनी आवश्यकताओं के अनुसार मांगी गई राशि से कम होता है। उदाहरण के लिए 2023-24 में सरकार ने minority मिनिस्ट्री का बजट तीन हजार संतानवे करोड़ रुपए तय किया था, लेकिन बजट अमेंड होने के बाद इसे घटाकर 2608 करोड़ रुपए कर दिया गया। अब देखना है कि सरकार का 2024-25 के बजट की घोषणा के बाद यह बांटने के दौरान कितना घट सकता है। कुल मिलाकर पहले तो जो बजट में आंकड़े सुनाए जाते हैं वो खासकर minority सेक्टर में झूठा ही लगता है। उदाहरण के लिए फिर से 2022-23 के लिए 5020 करोड़ रुपए के बजट की घोषणा की गई थी, जबकि उसको रिवाइज्ड बजट में लाने के बाद यह रकम घटाकर 2612 करोड़ रुपए कर दी गई। इसके अलावा जब एक्चुअल एक्सपेंडिचर की बात आई तो केवल 802 करोड़ रुपए का उपयोग किया जा सका। अब आप समझिए, minority की बात को घुमाकर प्रधानमंत्री ने पारसियों की तरफ मोड़ तो लिया ही था और सवाल का जवाब भी नहीं दिया था, लेकिन इन बजट के जरिए आप समझ सकते हैं कि फाइनेंशियल टाइम्स के द्वारा पूछे प्रश्न का उत्तर उन्होंने क्यों नहीं दिया। इन बजट से साफ समझ आ रहा है कि प्रधानमंत्री ने minority के उस सवाल में मुसलमानों का जिक्र भी क्यों नहीं किया।
खैर, प्रधानमंत्री के मन में क्या है ये तो वही जाने। हालाँकि ध्यान से गौर करने से, देखने से काफी कुछ समझ आ भी जाता है, लेकिन ज्यादा मुश्किल नहीं है ये समझना कि दे, इस देश में मुस्लिमों का क्या भविष्य है। आपको क्या लगता है? यही नहीं, हालाँकि माइनॉरिटीज को जो पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप की व्यवस्था भी की गई थी, उसे भी सरकार हर साल घटा ही रही है। पिछले साल जहाँ ये 433 करोड़ था, इस साल इसे घटाकर 326 करोड़ कर दिया गया है। आगे और सुनिए, इसके विपरीत स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स, नई मंजिल, the integrated education and livelihood initiatives, upgrading skills and training in traditional arts, crafts for development, scheme for leadership development of minority women, हमारी Dharohar for conservation and protection of culture and heritage of minorities जैसी पहल और माइनॉरिटीज की विरासत के साथ साथ UPSC, SSC, state public service और भी कई ऐसे केंद्र जो कि माइनॉरिटीज के छात्रों के लिए सहायता करते थे, जैसी महत्वपूर्ण योजनाएं लाते थे, उसको पूरी तरीके से रोक दिया गया। मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन का बजट और the national minorities development and finance corporation का इकट्ठी योगदान भी इस बार शून्य है। इस बात को मुस्लिम से जोड़ने की गलती मत कीजिएगा। ये सारे स्कीम जो होल्ड पर डाल दिए गए हैं या जिन्हें बजट में जगह नहीं मिली है, वो पूरे माइनॉरिटीज के लिए लागू होते हैं। ये तो हुआ माइनॉरिटीज की पढ़ाई लिखाई में दिए जाने वाले मदद की कटौती की बात। लेकिन आज मोदी जी के चहेते योगी जी ने भी बजट पेश किया। उसके लिए मीडिया में क्या खबरें चल रही है, आप बस हेडिंग देख लीजिए। यूपी बजट 2024, अयोध्या, काशी, मथुरा और महाकुंभ, योगी सरकार ने धार्मिक शहरों के लिए खोला खजाना। अब आपको समझ आ जाएगा, सबका साथ सबका विकास मतलब केंद्र माइनॉरिटीज को गायब कर रहा है और बाबा की सरकार स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार छोड़कर लगे पड़े हैं धर्म की राजनीति में। इनको और इनके भक्तों को समझ ही नहीं है कि पहले क्या आता है, धर्म या देश। आपको क्या लगता है, क्या मोदी सरकार सभी माइनॉरिटीज के साथ समान व्यवहार कर रही है? हालाँकि मुझे तो नहीं लगता, जैसा कि बजट समझ के मुझे लगा, लेकिन आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके अपने विचार ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और हमारे आज़ाद पत्रिका को भी आपके सपोर्ट की ज़रूरत है ताकि हम ऐसी ही खबरें आप तक बेखौफ होकर आप तक पहुंचा सकें। और देखते रहिए देश नीति। धन्यवाद।